हेलो फ्रेंड्स, आज हम छत्तीसगढ़ के ECONOMIC SURVEY का अगला चैप्टर लोकवित्त के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ से पेपर में अधिकतर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कर राजस्व में कितनी हिस्सेदारी राज्य की है, गैर कर राजस्व में कितनी हिस्सेदारी राज्य की है, या कितना केंद्र से सहायता अनुदान कितना प्रतिशत प्राप्त हुआ है, ये सब यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। और अगर आपको बजट से रिलेटेड टर्म्स नहीं पता है तो आपको ये चैप्टर समझने में बहुत प्रॉब्लम होगी कि कर राजस्व किसको बोलते हैं, राजस्व आय क्या होती है, पूंजीगत आय क्या होती है, या राजस्व व्यय या पूंजीगत व्यय क्या होता है, गैर कर राजस्व में क्या क्या चीजें आती हैं। तो आपको ये चैप्टर पढ़ने से पहले उन सब चीज का बेसिक नॉलेज होना जरूरी है, तभी आपको ये इस चैप्टर में जितने भी टर्म्स यूज हुए हैं आपको तब उसका मीनिंग समझ आएगा। इसलिए मैं ये चैप्टर पढ़ाने से पहले आपको थोड़ा सा बेसिक इस चैप्टर के बारे में बता देता हूं कि बजट में क्या-क्या चीजों का उल्लेख होता है, ताकि आप इस चैप्टर को थोड़ा आसानी से समझ पाएं। चलिए, इस चैप्टर को पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम बेसिक देख लेते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं बजट की, तो बजट में मुख्य रूप से दो तरीके के खाते होते हैं। सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा, बजट जो रहता है, बजट में मुख्य रूप से दो तरीके के खातों का उल्लेख होता है। एक होता है राजस्व खाता, एक होता है राजस्व खाता और एक होता है पूंजीगत खाता। एक होता है राजस्व खाता और एक होता है पूंजीगत खाता। अब देखिए, राजस्व खाते के अंतर्गत, राजस्व खाते के अंतर्गत जो होते हैं क्या-क्या चीजें शामिल होती है। एक होती है राजस्व आय, एक होती है राजस्व आय और एक होता है राजस्व व्यय, राजस्व व्यय। तो थोड़ा सा हम ये समझ लेते हैं राजस्व आय किसको बोलते हैं। तो सरकार की ऐसी आय, सरकार की ऐसी आय जो सरकार को भविष्य में लौटाना नहीं पड़ता, सरकार की ऐसी आय, राज्य सरकार की ऐसी आय जिसे राज्य सरकार को भविष्य में किसी, किसी को भी लौटाना नहीं पड़ेगा, ऐसी आय को बोलते हैं हम राजस्व आय। तो इंपॉर्टेंट चीज, राजस्व आय किसको बोलते हैं? ऐसी आय जिसे सरकार को भविष्य में लौटाना नहीं पड़ेगा, तो ऐसी आय को बोलते हैं राजस्व आय। जैसे कि अगर आप एक एग्जांपल से समझिए, सरकार कोई टैक्स लगा रही है, अगर सरकार टैक्स लगा रही है, लोगों से टैक्स वसूल कर रही है, तो वो लोगों से जो टैक्स वसूल करेगी उसको लोगों को वापस लौटाना तो नहीं पड़ेगा। वापस लौटाना किसको बोलते हैं? अगर सरकार ने जैसे कि ऋण ले लिया है, आरबीआई से ऋण ले लिया है, केंद्र सरकार से ऋण ले लिया है, ये ये पैसों को उनको भविष्य में ब्याज के स्वरूप लौटाना पड़ेगा, तो उसको हम पूंजीगत आय बोलते हैं। ऐसी आय जिसको सरकार को भविष्य में लौटाना पड़ता है उस उन पैसों को, उसको बोलते हैं पूंजीगत आय। और ऐसी आय जिसे राज्य सरकार को भविष्य में किसी को भी लौटाना नहीं पड़ेगा, उसको बोलते हैं राजस्व आय। अगर मैं राजस्व आय की बात करूं तो राजस्व आय दो प्रकार की होती है। अगर मैं राजस्व आय की बात करूं तो राजस्व आय दो प्रकार की होती है। पहला होता है कर राजस्व, पहला होता है कर राजस्व और सेकंड होता है कर भिन्न राजस्व या गैर कर राजस्व आप बोल सकते हो। कर भिन्न राजस्व या आप इसी को कर भिन्न राजस्व, गैर कर राजस्व या करेत्तर राजस्व भी कह सकते हो। तो राजस्व आय दो प्रकार की होती, कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व या गैर कर राजस्व आप बोल सकते हो। कर राजस्व सीधी सी बात है, ऐसे राजस्व जो गवर्नमेंट को टैक्स के स्वरूप में प्राप्त होते हैं। सरकार की ऐसी राजस्व आय जो टैक्स लगाने से प्राप्त होती है उसको बोलते हैं कर राजस्व। कर भिन्न राजस्व क्या? सरकार की ऐसी राजस्व आय जो उसको भविष्य में लौटाना भी नहीं है लेकिन वो कर से भी प्राप्त नहीं हो रही है, तो ऐसी राजस्व आय को बोलते हैं कर भिन्न राजस्व या गैर कर राजस्व। जैसे कि अगर मैं इसमें कर भिन्न राजस्व का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे गवर्नमेंट के द्वारा जुर्माने लगाए जाते हैं, गवर्नमेंट अलग अलग चीजों में अगर आप सही में बिजली बिल नहीं पटाएंगे तो आपको जुर्माना लगता है, आपके चालान कटते हैं रास्ते में। क्या वो चालान लेने के बाद, पैसे लेने के बाद गवर्नमेंट क्या उन पैसों को लौटाती है? नहीं। क्या वो टैक्स है? नहीं, वो जुर्माने हैं। तो वो जुर्माने क्या होंगे? कर भिन्न राजस्व। तो सरकार की ऐसी आय जो उसको भविष्य में लौटाना भी नहीं है और वो कर के अलावा किसी दूसरे सोर्स से प्राप्त हो रही है, तो उसी को बोलते हैं कर भिन्न राजस्व। अब यहां पर आपको यह चीज समझना पड़ेगा कि जो कर राजस्व होते हैं, जो कर राजस्व होते हैं ये भी दो प्रकार के होते हैं। कर राजस्व भी दो प्रकार के होते हैं, इसको मैं यहां पर बता देता हूं। कर राजस्व भी दो प्रकार के होते हैं। एक होता है राज्य का स्वयं का कर राजस्व, राज्य का स्वयं का कर राजस्व, और दूसरा होता है केंद्र सरकार द्वारा दिया गया कर का हिस्सा, केंद्र सरकार द्वारा दिया गया कर का हिस्सा। अब ये समझ लेते हैं क्या है ये। तो देखिए, कर राजस्व में क्या होता है, ऐसे कर या ऐसे टैक्स जो स्वयं राज्य सरकार लगाती है, ये मैं इसका बता रहा हूं स्वयं का कर राजस्व में, ऐसा कर जो राज्य सरकार के द्वारा लगाया जाता है, राज्य सरकार के द्वारा ही वसूल किया जाता है और जितना भी वसूल होगा वो स्वयं राज्य सरकार ही रखेगी। जैसे आप पेट्रोल में वैट देख लीजिए, पेट्रोल में जो टैक्स लगते हैं, वैट वैट लगते हैं, वो कौन लगा रही? राज्य सरकार लगा रही, राज्य सरकार वसूल कर रही है और स्वयं अपने पास रख रही है। तो इसको क्या बोलेंगे? स्वयं का कर राजस्व बोलेंगे। सेकंड होता है केंद्र सरकार द्वारा लगाया गया कर राजस्व। अब देखिए, आपने जीएसटी सुना होगा, गुड एंड सर्विस टैक्स, ये तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है सेंट्रल जीएसटी जो केंद्र सरकार लगाती है, एक होता है स्टेट जीएसटी जो कि राज्य सरकार लगाती है, और एक होता है इंटीग्रेटेड जीएसटी। इंटीग्रेटेड जीएसटी जब एक राज्य से बना माल दूसरे राज्य में बिकता है तो ये केंद्र सरकार इस कर को लगाती है इंटीग्रेटेड जीएसटी को, और केंद्र सरकार लगाएगी, केंद्र सरकार ही वसूल करेगी और उस, उस कर की राशि को राज्यों में भी बांटेगी। तो इंटीग्रेटेड जीएसटी क्या हो गया? केंद्र सरकार लगा रही है इंटीग्रेटेड जीएसटी। जब दो राज्यों के मध्य व्यापार होता है, किसी वस्तु का एक राज्य से दूसरे जगह व्यापार किया जाता है, केंद्र सरकार इंटीग्रेटेड जीएसटी लगाएगी और इंटीग्रेटेड जीएसटी वसूल भी केंद्र सरकार करेगी और जो पैसा वसूल हुआ रहेगा उसको राज्यों में भी बांटेगी। तो ये क्या हो गया? केंद्र सरकार द्वारा दिया गया कर का हिस्सा। यानी ये, ये टैक्स कौन सा है? कर राजस्व में स्वयं का कर राजस्व जो लगा भी राज्य सरकार रही है, वसूल भी राज्य सरकार कर रही है और रख भी वही रही है। और इसमें क्या है, ये टैक्स केंद्र सरकार लगा रही है, वसूल कर रही है और उसका हिस्सा राज्यों को दे रही है। तो कर राजस्व भी दो प्रकार के हो गए, स्वयं का कर राजस्व और केंद्र सरकार द्वारा दिया गया कर का राजस्व। अब देखिए यहां पे कर भिन्न राजस्व, अगर मैं बात करूं कर भिन्न राजस्व की, तो कर भिन्न राजस्व भी दो प्रकार के हो सकते हैं। कर भिन्न राजस्व भी दो प्रकार के होते हैं। पहला, राज्य का स्वयं का कर भिन्न राजस्व, राज्य का स्वयं का कर भिन्न राजस्व, और दूसरा आपका केंद्र सरकार से, केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान, केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान।
अब देखिए, राज्य का स्वयं मैंने बताया कर भिन्न राजस्व, जैसे कि गवर्नमेंट क्या करती है, आपने बताया, मैंने बोला जुर्माने लगा रही है, पुलिस आपसे चालान वसूल कर रही है, वो उसमें केंद्र सरकार का तो कोई हिस्सेदारी नहीं है, राज्य स्वयं लगा रहा है, उसको वसूल कर ले रहा है, तो वो कर भिन्न राजस्व में राज्य का स्वयं का कर भिन्न राजस्व हो गया या गैर कर राजस्व हो गया। केंद्र सरकार से सहायता अनुदान, अब आपको पता है केंद्र सरकार समय समय पर राज्यों को सहायता अनुदान देती है। अनुदान का मतलब होता है आपका, आप देख लीजिए, ऐसा पैसा जो भविष्य में लौटाया नहीं जाएगा। ऋण क्या होता है? ऋण जब किसी से लिया जाता है तो उसको भविष्य में एक निश्चित राशि लौटाई जाती है, उसके एवज में ब्याज दिया जाता है, वो ऋण में आता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, सहायता अनुदान है। सहायता अनुदान क्या है? अनुदान का मतलब जो राशि आपके विकास के लिए दिया जाए उसको भविष्य में लौटाना नहीं रहता। तो ये मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा। राजस्व आय क्या है? ऐसी आय, सरकार की ऐसी आय जिसे उसे भविष्य में लौटाना नहीं पड़ता, उसको राजस्व आय बोलते हैं। राजस्व आय दो प्रकार की होती, कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व। कर राजस्व में भी दो प्रकार होते हैं, एक होता है स्वयं का कर राजस्व, एक होता है आपका केंद्र सरकार द्वारा लगाए गए करों में हिस्सेदारी। फिर आपका होता है कर भिन्न राजस्व, उसमें भी स्वयं का कर भिन्न राजस्व और दूसरा केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान। तो ये आपका मेरे हिसाब से हो गया कर राजस्व। अब मैं आपको व्यय बाद में समझाऊँगा, पहले आप पूंजीगत के बारे में समझ लीजिए। अब देखिए, पूंजीगत खाते में भी दो तरीके का वर्णन होता है। पूंजीगत खाते में भी दो तरीके की चीजों का वर्णन होता है। क्या होता है? एक होता है पूंजीगत आय, पूंजीगत आय, और दूसरा क्या होता है? पूंजीगत व्यय। अब देखिए, पूंजीगत आय मैंने जैसे आपको पहले भी बताया, ऐसी सरकार की ऐसी आय जिसे उसे भविष्य में लौटाना पड़ेगा, सरकार की ऐसी आय जिसे उसे भविष्य में लौटाना पड़ेगा, उसको बोलते हैं पूंजीगत आय। जैसे कि राज्य सरकार के द्वारा किसी अन्य राज्यों से, देश की गवर्नमेंट से, केंद्र सरकार से, किसी विश्व बैंक से जो भी ऋण ले लेते हैं, ऋण जिसकी एक निश्चित राशि उनको समय समय पर ब्याज के रूप में लौटानी पड़ेगी, उसको क्या बोलेंगे? पूंजीगत आय। यानी सरकार की ऐसी आय जिससे उसे भविष्य में लौटाना पड़े, सरकार किसी से भी ऋण ऋण लेगी जिसको उसको भविष्य में उतनी राशि लौटाना ही पड़ेगा, वो आएगा पूंजीगत आय के अंतर्गत। क्लियर है? कोई भी ऋण जो केंद्र सरकार, राज्य सरकार लेगी, चाहे वो केंद्र सरकार से ले, किसी दूसरी राज्य सरकार से ले, या आपके विश्व बैंक से ले, किसी से भी ले, वो सब आएगा पूंजीगत आय से, या ऐसी आय जो उसको भविष्य में लौटानी पड़ेगी गवर्नमेंट को। अब देखिए यहाँ पर अब मैंने आय का आपको पूरा बता दिया कि राजस्व आय क्या है और पूंजीगत आय क्या है, मैंने वो बता दिया। अब आप यहाँ पर समझिए राजस्व व्यय या पूंजीगत व्यय क्या होता है। राजस्व व्यय सरकार के द्वारा गैर विकासात्मक कार्यों में किया जाने वाले व्यय को राजस्व व्यय बोलते हैं। यानी सरकार का ऐसा व्यय जो कि गैर विकासात्मक कार्यों में किया जाता है, जिससे सरकार को भविष्य में कुछ फायदा नहीं होगा, गैर विकासात्मक कार्यों में व्यय कर रहे हैं, जैसे कि वेतन देना, पेंशन देनी, जो गवर्नमेंट ने ऋण लिया हुआ उसके ब्याज देना, तो ये सब क्या है, गैर विकासात्मक कार्य है। तो जो गैर विकासात्मक कार्यों में व्यय किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, उसको बोलते हैं राजस्व व्यय, जिससे भविष्य में गवर्नमेंट को कुछ फायदा नहीं होना उस व्यय को करके, लेकिन काम चलाने के लिए करना ही पड़ रहा है प्रशासनिक कार्यों के लिए। अब देखिए पूंजीगत व्यय क्या होता है। सरकार का ऐसा व्यय जो विकासात्मक कार्यों में किया जाता है और जिससे भविष्य में सरकार को फायदा भी होगा। अगर मान लीजिए इसमें क्या चीजें आप एग्जाम्पल के साथ समझ लीजिए, जैसे कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल बना रही है, हॉस्पिटल का स्ट्रक्चर खड़ा कर ली गवर्नमेंट। अब हॉस्पिटल बनने के बाद उसके जो नर्स वर्स रहेंगे, डॉक्टर वॉक्टर रहेंगे, उनको जो वेतन भत्ता दिया जाएगा वो तो राजस्व व्यय से दिया जाएगा। लेकिन जब वहां पर वो अस्पताल बनकर तैयार हो गया, वहां पे जो लोग आएंगे इलाज करवाने के लिए, पांच रुपए दस रुपए पर्ची कटेगी, कुछ भी पैसा वहां पर लिया जाएगा, तो वो जो पैसा लिया जा रहा है, वो एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, वो कहां पे आएगा, आपका पूंजीगत व्यय में। यानी वहां पर क्या करी गवर्नमेंट हॉस्पिटल के स्ट्रक्चर बनाने के लिए, विकासात्मक कार्यों के लिए व्यय कर रही है, और भविष्य में क्या होगा, उससे गवर्नमेंट को आय होगी। जैसे मान लीजिए गवर्नमेंट अभी तो पीपीपी मॉडल में चल रही, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में, पहले रोड बनाते थे, अब क्या करते हैं, पहले तो प्राइवेट कंपनी से पैसा लेकर रोड बना लेते हैं और प्राइवेट कंपनी को टैक्स वसूल करने की पावर दे देते हैं। पहले क्या होता था, गवर्नमेंट रोड बना रही है, अब रोड बनाने के बाद गवर्नमेंट भी टैक्स वसूल करती थी, आपका जो आपका बोल लीजिए रोड टैक्स होता है, आपका टोल प्लाजा में जो होता है टोल टैक्स, वो भी गवर्नमेंट वसूल करती थी। तो विकासात्मक कार्य कैसे हो गया, रोड बनाए, विकास का कार्य हुआ। तो रोड बनाने में जो गवर्नमेंट का पैसा लगा उसके बाद वो पैसों को वसूल भी तो किया जा रहा है, उससे गवर्नमेंट की आय भी हो रही है, तो यहां पर आपका वो हो गया पूंजीगत व्यय। क्लियर है? यानी सरकार के द्वारा विकासात्मक कार्यों में किया जाने वाला व्यय जिससे भविष्य में सरकार की आय होगी, उसको हम बोलेंगे पूंजीगत व्यय। तो मेरे हिसाब से आपके सब टर्म्स यहां पर क्लियर हो गए होंगे। राजस्व आय, राजस्व व्यय, पूंजीगत आय, पूंजीगत व्यय, कर राजस्व, कर भिन्न राजस्व क्या क्या होता है, मेरे हिसाब से यहां पर क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब देखिए राजस्व आय और अगर राजस्व घाटा किसको बोलते हैं? अगर राजस्व व्यय राजस्व आय की तुलना में ज्यादा हो जाए तो उसको राजस्व घाटा बोलते हैं। अगर आय ज्यादा है व्यय से तो उसको राजस्व आधिक्य बोलते हैं। वैसे ही पूंजीगत आपका अगर देखें, पूंजीगत आय पूंजीगत व्यय की तुलना में ज्यादा ही रही, आय ज्यादा रही तो उसे पूंजीगत आधिक्य बोलेंगे। अगर आय कम रही पूंजीगत और व्यय ज्यादा हुआ तो उसे पूंजीगत आपका बोल क्या बोलेंगे, पूंजीगत आपका घाटा बोलेंगे। और सरकार की कुल आय और कुल व्यय क्या हुआ, जब हम राजस्व आय और पूंजीगत आय को जोड़ दें तो उसको बोलेंगे सरकार की कुल आय। राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय को जोड़ दें तो उसको बोलते हैं कुल व्यय। और आय और व्यय को देख लीजिए, अगर आय ज्यादा है व्यय से तो सरकार का फायदा होगा, अगर आय कम है व्यय से तो सरकार का घाटा होगा। तो इसी को मोटा मोटी टर्म टर्म में राजकोषीय घाटा बोल दिया जाता है या बजट घाटा बोल दिया जाता है। अगर सरकार की कुल आय कुल व्यय की तुलना में कम होती है तो इसी को मोटा मोटी भाषा में बजट घाटा पूंज या राजकोषीय घाटा बोल दिया जाता है। बाकी उसमें और कई सारे टर्म्स होते हैं, किसी को घटाते हैं किसी को हटाते हैं, वो हमारे इस चैप्टर के लिए उपयोगी नहीं है, वो इकोनॉमिक्स चैप्टर के लिए उपयोगी है। जब आप इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो उसमें आता है ये सब चीजें, तो उसमें मैं नहीं जाऊंगा। सिर्फ मैं आपको यहां पर एक मोटा मोटी आइडिया दिया हूं कि आप जो है इस चैप्टर को अच्छे से समझ सकें, इसलिए मैंने ये सब चीजें आपको बता दी हैं। अब यहां पर मैं आपको अब इस चैप्टर में लेकर जाऊंगा और अब चीजें आपको समझाऊंगा। तो देख लीजिए, चैप्टर का नाम है लोकवित्त। अब यहां पर मैं आपको देखिए, अब टर्म यहां पर यूज हुआ है कर राजस्व, गैर कर राजस्व या कर भिन्न राजस्व और कुल राजस्व प्राप्ति। कुल राजस्व प्राप्ति में क्या होगा, जब हम कर राजस्व और गैर कर राजस्व को जोड़ लेते हैं तो कुल राजस्व प्राप्ति आता है। तो 2020-21 में राज्य सरकार की जो कर राजस्व से आई थी वो थी इकचालीस हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए करोड़ में है। गैर कर राजस्व से थी इक्कीस हजार पांच सौ पैंतालीस करोड़ रुपए, टोटल आएगा तिरसठ हजार आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए। ये राजस्व आय थी गवर्नमेंट की। आंकड़ा याद करने की जरूरत नहीं है, क्या चीज याद करना है वो यहां पर मैं आपको बताऊंगा। 2021-22 में कर राजस्व से गवर्नमेंट की आय हुई है अड़तालीस हजार चार सौ पच्चीस रुपए, चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए। गैर कर राजस्व से तीस हजार नौ सौ करोड़ रुपए। कुल राजस्व प्राप्ति है उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस दशमलव चार दो करोड़ रुपए। क्या ये डाटा इंपॉर्टेंट है? नहीं। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि हमारे 2020-21 की तुलना में 2021-22 में राजस्व आय यानी कर राजस्व में हमारे कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, गैर कर राजस्व में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है और कुल राजस्व प्राप्ति में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो देखिए कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, सत्रह दशमलव ग्यारह। ये माइनस चिन्ह नहीं है ना, ये मैं बताने के लिए आपको यहाँ पर वृद्धि के बाद डैश दिया हूं, ये माइनस चिन्ह नहीं मानना इसको। देख लीजिए यहाँ पे बड़ी ही आय, कम नहीं हुई है, इकचालीस हजार से अड़तालीस हजार हुई है, तो बड़ी है। कितने प्रतिशत बढ़ी है 2020-21 की तुलना में 2021-22 में कितने प्रतिशत वृद्धि का अनुमान है, सत्रह दशमलव एक एक प्रतिशत। गैर कर राजस्व में कितने वृद्धि का अनुमान है, चौदह दशमलव चार सेवन चार सात प्रतिशत। ये भी माइनस चिन्ह नहीं है ना, देखिए बड़ी है। यहां पर देखिए तिरसठ हजार से उन्यासी हजार हुई है, कितने प्रतिशत बढ़ी है हमारी राजस्व आय, आप देख लीजिए सोलह दशमलव जीरो सात प्रतिशत। तो आपसे पेपर में यह आंकड़ा पूछा जाएगा प्रतिशत वाला कि पिछले वर्ष की तुलना में कर राजस्व कितना बढ़ा है अनुमानित है, गैर कर राजस्व कितना बढ़ना अनुमानित है, या आपका कुल राजस्व प्राप्ति कितने प्रतिशत बढ़ना अनुमानित है। तो ये आंकड़े आपको याद करने हैं, तीन परसेंट वाला, ये आंकड़ा याद नहीं करेंगे तो चल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अब अब हम यहां पर कर राजस्व के बारे में देख लेते हैं क्या चीज ECONOMIC SURVEY में बताया गया है। देखिए कर राजस्व में क्या बताया है, वित्तीय वर्ष 2021-22 में कुल कर राजस्व में सत्रह दशमलव ग्यारह प्रतिशत वृद्धि अनुमानित है। यानी जो कुल कर राजस्व है उसमें आपका सत्रह दशमलव ग्यारह प्रतिशत वृद्धि अनुमानित है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट चीज ये है, यहां पर लिखा है कुल कर राजस्व में वृद्धि, यानी कर से जो आय प्राप्त हो रही है उसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि अनुमानित है, सत्रह दशमलव ग्यारह, जो कि आपने यहां भी पढ़ा। आगे देखिए, कर राजस्व में प्रमुख योगदान राज्य का स्वयं का कर राजस्व है। यानी यहां से आप ये आप अनुमान लगाएंगे कि कर राजस्व में प्रमुख योगदान राज्य का स्वयं का कर राजस्व है। मतलब मैंने आपको बताया था कर राजस्व दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका राज्य का स्वयं का कर राजस्व और एक होता है कि जो केंद्र सरकार कर लगाती है और उसमें राज्य को हिस्सा देती है। तो यहां पर गवर्नमेंट की जो कर राजस्व है वो ज्यादा है, बल्कि जो केंद्र सरकार से कर मिल रहा है, उनको राशि मिल रही है, वो स्वयं के कर राजस्व से कम है। तो इसी के लिए यहां पर बोल रहा है कर राजस्व में प्रमुख योगदान राज्य का स्वयं का कर राजस्व है। आगे देखिए, केंद्रीय करों के कर राजस्व में 20.62 प्रतिशत की वृद्धि होना अनुमानित है। यानी कहने का मतलब मैंने आपको बताया कर राजस्व दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं आपका राज्य का स्वयं का कर राजस्व और एक होता है केंद्र सरकार से जो कर की राशि हमको प्राप्त हो रही है। तो यहां पर बोल रहा है जो केंद्र सरकार से कर की राशि हमको दो हजार, दो हजार बीस इक्कीस में प्राप्त हुई थी, वो 2021-22 में उसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि होना अनुमानित है, 20 प्रतिशत की। यानी केंद्र सरकार से करों की जो राशि हमको प्राप्त होती है उसमें 20 प्रतिशत वृद्धि होना अनुमानित है।
जबकि राज्य के स्वयं के कर राजस्व में 14 प्रतिशत वृद्धि अनुमानित है। यानी राज्य की से जो स्वयं का कर राजस्व था पिछले साल 2020-21 में, उसमें 14 प्रतिशत की वृद्धि होगी। याद रखें यहाँ पर जो टर्म यूज हो रहा है स्वयं के कर राजस्व, मैंने क्योंकि आपको बताया कर राजस्व दो प्रकार के होते हैं, स्वयं का कर राजस्व और केंद्र सरकार द्वारा लगाए गए करों में हिस्सेदारी। तो केंद्र सरकार जो कर लगा रही है वो पिछले वर्ष की तुलना में 21-22 में कितने प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? 20 प्रतिशत। जबकि स्वयं के कर राजस्व कितना प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? चौदह प्रतिशत, चौदह दशमलव एक नौ प्रतिशत। तो ये कर राजस्व को दोनों हिस्सों में बांटकर ये बढ़ोतरी बता रहा है। आगे देखिए, वित्तीय वर्ष 2021-22 में कर राजस्व में राज्य के स्वयं के करों का अंश 53.17 परसेंट है। यानी आपका कर राजस्व दो प्रकार के हैं, राज्य का स्वयं का कर राजस्व और एक क्या होता है केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनु, जो केंद्र सरकार से आपका करों का हिस्सा मिलता है। मैंने आपको ऊपर भी पढ़ा, क्या बताया, कर राजस्व में राज्य के स्वयं का कर राजस्व का हिस्सा ज्यादा होता है। तो राज्य के स्वयं के कर राजस्व का हिस्सा कितना है? 53.17 परसेंट रहना अनुमानित है। तो जो केंद्र सरकार से द्वारा लगाए गए करों से जो हमको हिस्सा प्राप्त होता है वो कितना प्रतिशत हो गया? केवल 46 प्रतिशत के आसपास। यानी कर राजस्व का तिरपन प्रतिशत राज्य को स्वयं के द्वारा लगाए गए करों से प्राप्त होता है, जबकि कर राजस्व का लगभग 46 प्रतिशत केंद्र सरकार जो कर लगाती है उसके हिस्सेदारी हमको प्राप्त होती है। तो कर राजस्व में राज्य का स्वयं का कर राजस्व का हिस्सा ज्यादा है कि केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाने वाले कर से, जो लगाए गए कर से मिलने वाली हिस्सेदारी का हिस्सा ज्यादा है? तो किसका हिस्सा ज्यादा है? स्वयं का कर राजस्व का। तिरपन प्रतिशत राज्य को स्वयं के कर राजस्व प्राप्त होता है, जबकि छियालीस प्रतिशत लगभग राज्य केंद्र सरकार की हिस्सेदारी हमको मिलती है करों में। आगे देखिए, कुल राजस्व प्राप्तियों में इसका योगदान 61.05 परसेंट है। कहने का मतलब यहां पर यह है, क्या कहने का मतलब है वो समझिए कि कुल राजस्व प्राप्तियों में इसका योगदान 61.05 परसेंट है। तो कुल राजस्व प्राप्ति किसको बोलते हैं, देख लीजिए। कुल राजस्व प्राप्ति कितनी है? उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस दशमलव चार दो करोड़ रुपए। तो यहां से, और कर राजस्व कितना प्राप्त हो रहा है? अड़तालीस हजार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए। तो अड़तालीस हजार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ का कितना है? तो वही यहां पर बोल रहा है 61.05 परसेंट है। यानी गवर्नमेंट की जितनी भी राजस्व आय होती है, क्योंकि राजस्व आय दो प्रकार की होती है, कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व। तो कर राजस्व से गवर्नमेंट की जितनी भी आय होती है उसका आपका देख लीजिए टोटल राजस्व आय का कितना परसेंट है, उन्यासी हजार, उन्यासी हजार करोड़ का अड़तालीस हजार करोड़ कितना परसेंट है, इकसठ परसेंट है। तो यही यहाँ पर बोल रहा है कि कुल राजस्व प्राप्तियों में कर राजस्व का हिस्सा कितना है, 61.05% है। तो आप उल्टा भी बोल सकते हो, गैर कर राजस्व का हिस्सेदारी कितनी है राजस्व में, देख लीजिए अड़तीस दशमलव नाइन नौ पांच प्रतिशत की है। तो यही सब चीजों को यहाँ पर आपके टेबल फॉर्म में बताया गया है। जितनी चीजें मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन की है, कुल कर में स्वयं के कर का राजस्व 53%, केवल कौन-कौन सा डेटा याद करना है आप ये देख लीजिए। सब चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। डेटा कौन-कौन से याद करना है आपको, ये डेटा याद करना है, ये याद करना है, ये याद करना है और ये याद करना है। ठीक है, अब देख लीजिए यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पे कर राजस्व का प्रतिशत बोल रहा है, यहाँ पर वृद्धि बोल रहा है। हिस्सेदारी और वृद्धि में अंतर होता है। हिस्सेदारी यानी मान लीजिए 100 में से 20 रुपए हमको इस चीज से प्राप्त हो रहा है तो वो हिस्सेदारी है। वृद्धि किसको बोलते हैं, पिछले वर्ष की तुलना में कितनी वृद्धि हो रही है वो बताता है वृद्धि दर। इसको मैंने बताया, लेकिन कुछ बच्चे यहाँ पे डाउट पूछते हैं तो इसलिए यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। तो सब चीजें जो यहाँ पर आंकड़ा है वो सब मैंने बताया हुआ है, अब आप इसको पढ़िएगा। चलिए अब हम देखते हैं गैर कर राजस्व। गैर कर राजस्व, अब मैंने आपको बताया कि गैर कर राजस्व या कर भिन्न राजस्व में क्या चीजें होती हैं। गैर कर राजस्व या कर भिन्न राजस्व में जो डेटा शामिल होता है, ऐस आप देख लीजिए, जैसे राज्य सरकार का स्वयं का कर, गैर कर राजस्व, और एक होता है केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान। तो राज्य सरकार का स्वयं का कर राजस्व जैसे कि जुर्माने से जो राशि प्राप्त होती है, और केंद्र सरकार का सहायता अनुदान वो भी हमारा कर भिन्न राजस्व या गैर कर राजस्व है। तो देखिए गैर कर राजस्व में प्रमुख योगदान केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदानों का है। तो अगर आपसे पेपर में क्वेश्चन आता है कि राज्य सरकार का कर राजस्व में सबसे ज्यादा योगदान किसका है, तो कर राजस्व में सबसे ज्यादा योगदान राज्य के स्वयं के कर राजस्व का है, जबकि गैर कर राजस्व में सबसे ज्यादा योगदान केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान का है। तो ये आंकड़ा आपसे पेपर में पूछा जाता है कि गैर कर राजस्व में सबसे बड़ा योगदान किसका है, तो केंद्र सरकार से प्राप्त होने वाले सहायता अनुदानों का है। अब ये आंकड़ा आपको ये, ये सब याद नहीं करना है कि कितना करोड़ रुपए मिल रहा है, ये सब हमको याद नहीं करना है, ये सब पेपर में नहीं पूछा जाएगा। परसेंट पूछा जाएगा जो नीचे लिखा हुआ है। क्या देख लीजिए, अब यहाँ पर मैं आपको ये देख लेते हैं, 2021-22 में केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान है 21,650 करोड़, राज्य का गैर कर राजस्व है 9,250 करोड़। तो इससे आप ये अनुमान लगाइए 21,000 करोड़ लगभग हमको सहायता अनुदान केंद्र सरकार देती है, और राज्य सरकार जो जुर्माना उर्माना लगाकर प्राप्त करती है वो 9,250 है। तो सीधी सी बात है किसकी हिस्सेदारी ज्यादा है, केंद्र से प्राप्त होने वाली सहायता अनुदान की हिस्सेदारी ज्यादा है। तो अब यहाँ पर टोटल हमारा गैर कर राजस्व कितना है, 30,900 करोड़, ये दोनों को जोड़ लो तो 30,900 करोड़ आ जाएगा। अब देखें यहाँ पर परसेंट, कुल गैर कर राजस्व में केंद्रीय सहायता का प्रतिशत, यानी इक्कीस हजार छह सौ पचास तीस हजार नौ सौ करोड़ का कितना प्रतिशत है? तो कितना प्रतिशत है? सत्तर दशमलव जीरो छह प्रतिशत है। तो कुल कुल गैर राजस्व में केंद्रीय सहायता का प्रतिशत कितना है? सत्तर प्रतिशत है। कुल कुल गैर कर राजस्व में आपका कुल गैर कर राजस्व में राज्य के गैर कर राजस्व का हिस्सा, तो यहाँ पर आप इससे अनुमान लगा लीजिए, ये लीजिए किसका। अब आप ये देख लीजिए कि 9,250 30,900 का कितना प्रतिशत है? उनतीस दशमलव नौ चार प्रतिशत है। दोनों आंकड़ा याद करने से अच्छा किसी एक आंकड़े को याद करो, उसमें से 100 से माइनस कर दो वही आएगा। 100 से अगर सत्तर दशमलव जीरो छह माइनस करोगे तो उनतीस दशमलव नौ चार ही आएगा। तो दोनों आंकड़ा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आंकड़ा एक ही पढ़ो, जो आपको याद रखना है। अपोजिट पूछ लिया तो उसको माइनस कर देना 100 से, तो बात तो वही है, क्योंकि गैर कर राजस्व में दो ही चीजें होती है, राज्य का स्वयं का गैर कर राजस्व या केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान। तो सहायता अनुदान अगर सत्तर प्रतिशत है तो उसका अपोजिट क्या होगा? राज्य का स्वयं का गैर कर राजस्व होगा, तो वो कितना प्रतिशत है? उनतीस प्रतिशत है। अब देखिए यहाँ पर जो है वृद्धि की बात हो रहा है, तो वृद्धि क्या बता रहे केंद्रीय सहायता में, यानी जो केंद्र सरकार सहायता अनुदान देती है 2020-21 की तुलना में 2021-22 में कितनी वृद्धि हुई है? सत्रह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत की हुई है। देख लीजिए पहले 18,500 करोड़ रुपए केंद्र सरकार दी थी 2020-21 में, 21-22 में 21,650 करोड़ रुपए अनुमानित है, तो ये वृद्धि कितनी हुई है? यही वृद्धि बता रहा है सत्रह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत की हुई है। राज्य के गैर कर राजस्व में कितनी वृद्धि हुई है? आपका देखिए राज्य का गैर कर राजस्व 8.89 परसेंट की वृद्धि हुई है। तो राज्य के गैर कर राजस्व में कितनी वृद्धि हुई है? तो देख लीजिए आपका आठ हजार चार सौ पंचानवे करोड़ से 9,250 करोड़ हुआ है, तो कितनी वृद्धि हुई है? 8.89 परसेंट की वृद्धि हुई है। बस कौन कौन सा आंकड़ा याद रखना है? ये आंकड़ा, ये आंकड़ा, ये और ये, ये चारों बस याद रखना और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। ये चार आंकड़े आपको याद होने चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। ये चीजें आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, इसमें क्या पढ़ना है मैं वो बता रहा हूं। जैसे कि मैंने बताया था राजस्व व्यय क्या होता है, ऐसे व्यय जो सरकार के द्वारा गैर विकासात्मक कार्यों में किया जाता है, जैसे ब्याज लौटाने में, पेंशन देने में, वेतन भत्ते देने में। तो यहां से आपसे क्या क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में? सिर्फ ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सरकार राजस्व व्यय जो कर रही है, सबसे ज्यादा राजस्व व्यय किस क्षेत्र में दिया जाता है, यानी सबसे ज्यादा राजस्व व्यय किस चीज में होता है। तो सबसे ज्यादा राजस्व व्यय किस चीज में होता है आप देख लीजिए, वेतन और भत्ते में होता है। तो अगर आपसे पेपर में पूछा जाए गवर्नमेंट राजस्व व्यय सबसे ज्यादा किस किसके लिए करती है, तो वेतन और भत्ते देने के लिए करती है। सबसे ज्यादा राजस्व व्यय वेतन और भत्ते देने के लिए करती है। अगर ये अन्य वाला आपसे नहीं पूछा जाएगा, अन्य देखिए अन्य में वेतन और भत्तों से भी ज्यादा है, लेकिन अन्य अगर आपके ऑप्शन में आ रहा है तो अन्य ले लीजिए।
अन्य नहीं आ रहा है तो वेतन और भत्ते ले लीजिए, इसको क्रम से जमा लीजिएगा। वेतन भत्ते के बाद सब सर्वाधिक पेंशन में जाता है, पेंशन के बाद ब्याज में जाता है और ब्याज ब्याज के बाद मजदूरी में जाता है। तो ये क्रम याद रखिएगा, वेतन भत्ते में सबसे ज्यादा, उससे कम पेंशन में, पेंशन से कम ब्याज में और ब्याज से कम मजदूरी में। तो ये ही आपका राजस्व व्यय जो गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। तो ये हिसाब से पेपर में पूछा जाएगा सबसे ज्यादा राजस्व व्यय किसमें किया जाता है, तो सबसे ज्यादा राजस्व व्यय वेतन भत्ते, ऑप्शन में अन्य आ रहा है तो अन्य ले लेंगे, अन्य वैसे आता नहीं, वेतन भत्ते, उसके बाद आपका पेंशन में, पेंशन के बाद ब्याज में और ब्याज के बाद मजदूरी में आपका व्यय किया जाता है। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। तो यही आपका ग्राफ है, देख लीजिएगा, और जो मैंने बताया वही आपसे पूछा जाएगा। अब देखें यहां पर कुछ कुछ और आंकड़ा है। अब देखें यहां पर लिखा है कुल प्राप्ति, यानी राजस्व आय और पूंजीगत आय को जोड़ दें तो यहां पर क्या आएगा, कुल प्राप्ति आएगा। तो सरकार की कुल प्राप्ति कितना है, संतानवे हजार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए सरकार की कुल प्राप्ति है। उसमें राजस्व प्राप्ति कितना है, संतानवे हजार करोड़ का इक्यासी परसेंट राजस्व प्राप्ति के रूप में प्राप्त होगा, पूंजीगत प्राप्ति के रूप में अठारह परसेंट प्राप्त होगा। तो ये याद रखिएगा 2021-22 का आंकड़ा है कि सरकार की राजस्व प्राप्ति में, आपकी कुल प्राप्ति में, यानी राजस्व आय और पूंजीगत आय को जोड़ दिया जाए तो कुल प्राप्ति हमारी है संतानवे हजार एक सौ पैंतालीस करोड़, उसमें इक्यासी परसेंट राजस्व प्राप्ति से और अठारह परसेंट पूंजीगत प्राप्ति से प्राप्त होता है। तो ये आंकड़ा याद रखना है, कौन सा, केवल परसेंट वाला। ये आंकड़ा नहीं भी याद करेंगे, आपके समझाने के लिए है कि इसका इतना इतना परसेंट है, नहीं भी याद करेंगे कोई इसका इशू नहीं है। आगे देखिए, अब राजस्व प्राप्ति में देखते हैं। अब राजस्व प्राप्ति में देखते हैं। अब देखिए राजस्व प्राप्ति जो है वो आपका उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस दशमलव चार सात चार दो करोड़ रुपए राजस्व प्राप्ति है। अब राजस्व प्राप्ति में अगर आप देखेंगे, राजस्व प्राप्ति में मैंने आपको बताया था कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व यानी गैर कर राजस्व होता है। अब कर राजस्व में भी मैंने बताया था राज्य का स्वयं का कर राजस्व होता है, और सेकंड मैंने बताया था केंद्र सरकार के करों में हिस्सा होता है। कर भिन्न राजस्व में मैंने बताया था राज्य का स्वयं का कर भिन्न राजस्व होता है और केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान होता है। तो आप यहां पर यह चीज गौर करने वाली है कि जो राजस्व प्राप्ति हो रही है उसमें कर राजस्व में भी केंद्र सरकार की हिस्सेदारी है, कर भिन्न राजस्व में भी केंद्र सरकार की हिस्सेदारी है। साथ ही साथ कर राजस्व में राज्य सरकार के स्वयं का कर राजस्व भी है, कर भिन्न राजस्व में भी राज्य सरकार का स्वयं का कर भिन्न राजस्व भी है। तो यहां पर जो ये चीज बताया जा रहा है स्वयं का राजस्व प्राप्ति, तो स्वयं के राजस्व प्राप्ति में आपका यहां पर जो कर राजस्व में राज्य स्वयं कर से जो राशि प्राप्त कर रही है, प्लस जो कर राजस्व, जो कर भिन्न राजस्व राज्य का स्वयं का है, उसकी राशि को जोड़कर ये वैल्यू है। यानी कि यहाँ पर जो स्वयं का राजस्व है, स्वयं के राजस्व में क्या क्या चीजें जुड़ी हैं, जो स्वयं का उसका कर राजस्व है गवर्नमेंट का और स्वयं का जो कर भिन्न राजस्व है गवर्नमेंट का, ये दोनों को जोड़ने के बाद जो आंकड़े निकलते हैं वो आप राजस्व प्राप्ति तो आपको पता है उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ है। तो राज्य का स्वयं का राजस्व प्राप्ति कितना है, यानी टोटल राजस्व प्राप्ति में राज्य का स्वयं का कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व को वैल्यू को जोड़ दें तो वो राजस्व प्राप्ति है 44.12 परसेंट। जो ऊपर हमने पढ़ा है वो कर में अलग से स्वयं का पढ़ा है और गैर कर में भी अलग से स्वयं का पड़ा है। अब दोनों को जोड़ दें तो कुल राजस्व प्राप्ति में स्वयं का राजस्व प्राप्ति यानी कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व को जोड़कर जो स्वयं का कर राजस्व और स्वयं का कर भिन्न राजस्व वो है 44.12 परसेंट। और केंद्र से प्राप्ति, चाहे वो केंद्र से करों में हिस्सेदारी हो वो कर राजस्व के अंतर्गत आएगी, और कर भिन्न राजस्व में जो केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान, तो केंद्र सरकार से प्राप्त सहायता अनुदान और केंद्र से हो, प्राप्त होने वाली करों में हिस्सेदारी दोनों को जोड़ लेंगे तो उसके बाद जो आती टोटल हमारी राजस्व प्राप्ति में केंद्र सरकार की हिस्सेदारी 55.88 परसेंट होती है। अब देखते हैं, अब यहाँ पर है केंद्र से प्राप्ति। अब देखिए यहाँ पर मैंने बताया ना 55 परसेंट केंद्र से प्राप्ति है, तो 55 परसेंट कितना है, चौवालीस हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए हमारा 55 परसेंट होता है। तो अगर आप देख लीजिए यहाँ पर इसको आगे बढ़ लीजिए तो केंद्र से प्राप्ति में अगर हम देखेंगे तो केंद्रीय कर में राज्य का हिस्सा कितना है, यानी जो केंद्र से हमको करों में हिस्सा प्राप्त होता है वो चौवालीस हजार तीन सौ पच्चीस में से इक्यावन प्रतिशत हमारा केंद्रीय कर में राज्य का हिस्सा है, और केंद्र से प्राप्त सहायता अनुदान 48 परसेंट, यानी केंद्र सरकार से जो टोटल हमको राशि प्राप्त होती है उसमें से 51 परसेंट आपका ये ये वाली वैल्यू से ना याद रखिएगा चौवालीस हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ टोटल हमको केंद्र से प्राप्त होता है, चाहे वो कर राजस्व प्राप्त हो रहा हो या कर भिन्न राजस्व से, दोनों को जोड़कर चौवालीस हजार करोड़ मिलता है। उसमें से केंद्र कर में राज्य का हिस्सा 51 परसेंट और केंद्र से प्राप्त सहायता अनुदान 48 परसेंट, यानी इस टोटल राशि का 51 परसेंट करों में हिस्सेदारी होती है और 48 परसेंट जो केंद्र सरकार राज्यों को सहायता अनुदान देती है उससे होती है। तो ये आपके आंकड़े हैं, आपका लोकवित्त में यही आंकड़े याद करना है, क्या या केवल परसेंट याद करना है और जो चीजें मैंने लिखा है उसको याद करना है। जो जो चीजें मैंने बोला है उसको अच्छे से सुनिएगा और सुनकर ही सभी चीजों को पढ़िएगा। कंफ्यूजन नहीं है, कोई भी कंफ्यूज होने वाली चीज नहीं है। चीजें आपको यहाँ पर कंफ्यूज करेगी, लेकिन आप वीडियो को अच्छे से सुनेंगे ना तो आपको समझ आ जाएगा दोनों में क्या-क्या चीजों में क्या-क्या डिफरेंस है। तो इतने आंकड़े आपको याद करना है और उम्मीद कर रहा हूं कि मैं आपको सब चीजें समझ आ गई होगी। इस चैप्टर में और कुछ याद करने वाला नहीं है। तो अब हम मिलेंगे आपसे अगली क्लास में और नया चैप्टर आपका ECONOMIC SURVEY का प्रारंभ करेंगे। चलिए, धन्यवाद।